Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सिर्फ साइन He Sign Kyu Dikha Rahe He हर जगह। दरअसल ना आपको यूनिवर्स हर समय कुछ ना कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो ऐसा टाइम चल रहा है ना जहाँ पे कई सारे लोगों की विश मैनिफेस्ट होने वाली है, तो यूनिवर्स ये चाहते हैं कि आप भी इसी टाइम पर अपनी विश को मैनिफेस्ट कर लो और इसीलिए ना वो आपको साइन दिखा दिखा कर आपसे बार बार बात करने की कोशिश कर रहे हैं। वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि अपने भीतर से ना आप जो भी प्रेशर फील कर रहे हो, जो भी पेन जैसी चीज़ें हैं ना, उसे अपने भीतर से पूरी तरह खाली कर दीजिए। अपने कंधों को पूरी तरह हल्का कर लीजिए। जो भी ऐसी बातें हैं ना जो आप अपने मन के अंदर पकड़ के रखे हो, अब टाइम आ गया आपको अपनी विश को पकड़ना है। उन सारी बातों को, उन सारी पेनफुल मेमोरीज को ना आपको अपने भीतर से ना पूरी तरह निकाल देना है। और दूसरा रीज़न, यूनिवर्स आपको बार बार हो सकता है इसलिए साइन दिखा रहा है क्योंकि वो आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको अपने प्रोसेस में किन चीज़ों को ठीक करना है। जो भी लोग अपनी विश को अपने ड्रीम्स में देख रहे हैं ना और वो पूरे उस सीन को जी रहे हैं जहाँ पे उनकी विश उनके साथ है, तो उन्हें ना कुछ ना कुछ मैसेज ज़रूर मिल रहा है, कुछ ना कुछ ना यूनिवर्स उन्हें बताने की कोशिश करें कि एग्जैक्टली किस जगह उन्हें अपनी चीज़ों को बदलना है, अपने मन की स्थिति को किस जगह चेंज करना है। अगर आप इन छोटे-छोटे साइन पर नज़र डालोगे ना तो आपको ये समझ में आएगा कि आप किस जगह हल्की-फुल्की गलती कर रहे हो, आपसे कौन सी चीज़ ना रह जा रही है पूरी तरह हंड्रेड परसेंट डन करने से। और तीसरा रीज़न, यूनिवर्स आपको बार-बार साइन इसलिए दे रहे हैं क्योंकि वो ये चाहते हैं कि आप पूरी तरह उनसे अपना कनेक्शन बना के रखो, आप अपने मन के अंदर ना उस बिलीफ वाली एनर्जी को जगा कर रखो। वो जो बिलीफ का दिया है ना वो आपके भीतर हमेशा ना जगमगाते रहना चाहिए। ये बिलीव की एनर्जी आपकी हार्ट एनर्जी के साथ पूरी तरह एक हो जानी चाहिए। जब हम पूरी तरह बिलीव की एनर्जी से भरे होंगे तो हमारे अंदर ना होप वाली फीलिंग बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाएगी और इस तरह से ना आपकी जो चीज़ें उसके रास्ते में ना कोई भी रुकावट आपकी विश को आपके पास आने से रोक नहीं पाएगी। और पॉइंट नंबर फोर्थ, हो सकता है आपको साइन यूनिवर्स बार-बार इसलिए दिखा रहे हैं कि आपको अपनी राइट पाथ से भटकना नहीं है, आप अभी सही रास्ते पे हो, आपको इसी रास्ते पर आगे बढ़ते रहना है। कई सारे डिस्ट्रैक्शंस आएंगे, कई सारी चीज़ें आएंगी जो आपको आपके रास्ते से हटाने की कोशिश करेंगी, कई सारी ऐसी परिस्थितियां आएंगी ना जो आपको टेस्ट करेंगी, जो आपको चेक करेंगी, पर इन सारे टेस्ट और इन सारी चीज़ों को पार करने के बाद ना आपको आपकी विश मिल जाएगी। आपको हार नहीं मानना, आपको डटे रहना, आपको अपनी चीज़ों को यूनिवर्स से लेकर ना तभी हटना है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.